हेलो व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे malai chicken. आपने हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन ग्रेवी की सभी रेसिपीज़ को बहुत पसंद किया, इसलिए आप ही की डिमांड पर हम चिकन ग्रेवी की एक नई और यूनिक रेसिपी लेकर आए हैं। उम्मीद है malai chicken gravy की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। malai chicken बनाने के लिए हमने लिया है 750 ग्राम चिकन और इसे हम मैरिनेट करेंगे। तो इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून नमक और ऐड करेंगे दो टीस्पून काली मिर्च पाउडर। साथ ही में ऐड कर देंगे 100 ग्राम दही। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। साथ ही में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट और एक टेबलस्पून नींबू का रस ऐड करके इन सारी चीज़ों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करके एक घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। देखिए, आप चिकन को फ्रीज़ में रख के ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं। अब हम ग्रेवी के लिए पेस्ट बनाएंगे। तो हमने दस काजू लिए हैं, साथ ही में लिए हैं एक टेबलस्पून मेलन सीड्स यानी कि मगज बीज। काजू और मगज बीज को हम मिक्सी जार में दो से तीन टेबलस्पून पानी ऐड करके अच्छे से पीस लेंगे। साथ ही में दो छोटी साइज़ की प्याज ली है, प्याज को हम मिक्सी जार में अलग से पीसेंगे। तो हमने जो चिकन मैरिनेट करके रखा हुआ है उसे फ्राई करेंगे। चिकन फ्राई करने के लिए हम पैन में ऐड करेंगे दो टेबलस्पून तेल, साथ ही में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून Butter और Butter को मेल्ट होने देंगे। घर पर Butter कैसे बनाएं उसकी रेसिपी भी हमने अपलोड की हुई है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Butter मेल्ट होने के बाद हम इसमें एक एक करके चिकन के पीसीस ऐड कर देंगे। एक बार में पैन में जितने पीस आएंगे उतने ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पर इनको फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर हम चिकन को एक तरफ से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे, यानी कि चिकन को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इस पर हल्के हल्के ग्रिल मार्क्स ना आ जाए। तो एक तरफ से फ्राई करने के बाद हमने इसकी साइड्स को चेंज कर दिया है। तो तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद जब इस पर ग्रिल मार्क्स आ गए तब हमने इसकी साइड्स को चेंज कर दिया और दूसरी तरफ से इसे फ्राई करेंगे।
तो इस तरह हमने चिकन को दोनों तरफ से हाई फ्लेम पर तीन तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया। इसे तेल में से निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए चिकन पीसीस को हम इसी तरह तेल में अच्छे से फ्राई करेंगे। तो हमने सारी चिकन को फ्राई करके निकाल लिया और पैन में अभी भी दो टेबलस्पून जितना तेल बचा हुआ है। इस स्टेज पर हम इसमें एक टेबलस्पून Butter और ऐड कर देंगे। देखिए, अगर आपको तेल कम लग रहा हो तो आप इस स्टेज पर थोड़ा तेल ऐड कर सकते हैं। Butter मेल्ट होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज का पेस्ट। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम पर हमें प्याज को उसका कच्चापन दूर होने तक सिर्फ दो मिनट के लिए भूनना है। प्याज को हम ज़्यादा नहीं भूनेंगे। प्याज का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही में ऐड कर देंगे हाफ टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। मिक्स कर लेंगे और इन्हें हम तेल में एक मिनट के लिए और भूनेंगे। अदरक, लहसुन और छोटी हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए और भून लिया। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ काजू और मगज बीज यानी कि मेलन सीड्स का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से तेल ना रिलीज़ हो जाए। तो देखिए, काजू और मगज बीज का पेस्ट ऐड करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए भून लिया। आप देख सकते हैं कि इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन, जिसको हमने फ्राई करके रखा हुआ है। साथ ही में जो बचा हुआ मैरिनेशन है उसमें हमने एक चौथाई कप पानी ऐड किया और उसे खंगाल कर इसमें ऐड कर देंगे और स्वाद अनुसार या फिर हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। क्योंकि हमने मैरिनेशन में भी नमक ऐड किया है तो नमक ऐड करते वक्त ध्यान रखेंगे। मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर आधे घंटे तक पकाएंगे। बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। ये देखिए, इसे लो फ्लेम पर पकते हुए आधा घंटा हो चुका है। इसे एक बार चेक कर लेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे आज की रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट यानी कि मलाई। तो हमने यहाँ पर 100 ग्राम मलाई ली है। देखिए, आप यहाँ पर मलाई की जगह फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही में हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी आपको किस तरह रखनी है, गाढ़ी या पतली, उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो हमने सिर्फ आधा कप पानी ऐड किया है। मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हाई करके इसे हाई फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। मलाई और पानी ऐड करने के बाद हमने इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए पका लिया। अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी। साथ ही में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस मज़ेदार सी ग्रेवी का टेस्ट और बढ़ाने के लिए हम इसे स्मोकी फ्लेवर देंगे। तो स्मोकी फ्लेवर देने के लिए हमने इसके सेंटर में एक कटोरी रखी है और कटोरी में हमने गरम कोयला रखा है। इस पर हम एक टेबलस्पून तेल ऐड करके तुरंत कवर कर देंगे और पाँच मिनट तक इसे कवर करके रखेंगे, फिर इसे सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है स्वाद से भरपूर malai chicken. ऐसे ही आसान और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।